आपको नमस्कार करोना की इस महमारी के दोरान एक आम आदमी को चारों तरफ से मार पड़ रही है करोना की वज़े से लॉकडाउन लगाना पड़ा है लॉकडाउन की वज़े से लोगों की रोज़गार खतम हो गए कई लोग ऐसे हैं जिनके घर में खाने की भी दिक्कत हो रही है राशन की दिक्कत हो रही है जिनके घर में करोना हो जाता है उनको दस तरह की समस्याई है उनको बिमार आदमी को लेके अस्पताल लेके जाना पड़ता है सरकारी अस्पतालों में तो इलाज मुफ्त है लेकिन प्राइवेट अस्पताल के अंदर अच्छा खासा पैसा लग जाता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में उनके अपने अपने लोगों की मौत हो गई जो उनके कमाने वाले थे उनके घर में उनकी मौत हो गई अब घर में कोई कमाने वाला नहीं बचा कई बच्चे ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ जिनके दोनों माबाप चले गए कई बुजूर्ग ऐसे हैं जिनके कमाने वाले बच्चे चले गए पिछले कुछ दिनों से हम लोग इसी के उपर मंधन कर रहे थे कि किस तरह से इस वक्त हम हमेशा कहते हैं कि दिल्ली के दो करोड लोग हम सब एक परिवार हैं किस तरह से इस वक्त हम लोगों की समस्याओं को दूर कर सकें तो आज विचार मन्थन के बाद चार हम लोग घोशनाएं करने जा रहे हैं और मैं उमीद करता हूँ कि यह जो चार कदम हम उठाने जा रहे हैं इस से लोगों को इस मुसीबत के वक्त में काफी राहत मिलेगी पहली चीज़ दिल्ली में 72 लाख लोग ऐसे हैं जिनके पास राशन कार्ड है जिनके बास राशन कार्ड है उनको सरकार हर महीने पांच किलो राशन देती है चार किलो गेहूं एक किलो चावल इस महीने ये पांच किलो राशन जब देती है सरकार हर महीने तो उनसे थोड़े बहुत पैसे लिये जाते हैं इस महीने ये राशन उनको फ्री दिया जा रहा है उनसे पैसे नहीं लिये जाएंगे इसके अलावा पांच किलो और राशन केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी की स्कीम के तहट और दिया जा रहा है वो भी मुफ्त दिया जा रहा है तो हर राशन काडधारी को 10 किलो राशन इस महीने मिल रहा है जो कि मुफ्त होगा पांच किलो दिली सरकार की तरफ से और पांच किलो केंद्र सरकार की तरफ से लेकिन दिल्ली में केवल 72 लाख राशनकाड़ धारी है ये 72 लाख का कोटा केंदर सरकार ने हर राज्य का एक कोटा फिक्स किया है कि इतनी राशनकाड़ धारी होंगे तो नए राशनकाड अभी नहीं बन सकते लेकिन ऐसे कई लोग हैं जो गरीब हैं उनका राशनकाड नही राशन देने जा रही है। जो जो लोग कहेंगे कि हम गरीब हैं, हमें राशन चाहिए, उन लोगों को राशन दिया जाएगा। पिछले साल भी जब पहली वेव आई थी हमने non PDS वालों को राशन दिया था। जिस तरह से पिछली बार दिया था उसी तरह से इस बार भी जिनके राशन कार्ड नहीं है उन लोगों को राशन दिया जाएगा। ये एक दो दिन के अंदर दो चार दिन के अंदर ये लागू ह जाएगा और आपको राशन मिलना चालो हो जाएगा इसमें आपको कोई income certificate देने की जरूरत नहीं है किसी तरह की जरूरत नहीं है जो कहेगा मैं गरीब हूँ मुझे राशन चाहिए उसको राशन दिया जाएगा दूसरे ऐसे कई लोग हैं जिन लोगों की करोना की वज़े से मौत हो गई उन सभी लोगों से हमारी सहनु भूती है हम समझ सकते हैं जब अपने किसी की मौत हो जाती है तो परिवार के उपर अपने उपर कितनी बड़ी गास गिरती है आपके इस लॉस को इस ख्षती को हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं लेकिन इस मुसीबत के घड़े में आपको थोड़ी सी मदद कर सकते हैं तो ऐसे हर परिवार को जिनके यहां करोना की वज़े से मौत हुई है उन्हें पचास-पचास हजार रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा एक्स-ग्रेशिया अमाउंट मुआफ़जा दिया जाएगा तीसरा ऐसे कई परिवार है जिनके यहां कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई वो व्यक्ति कमाता था हर महीने घर में कुछ लेके आते थे उन्हें की वज़े से परिवार चलता था ऐसे परिवारों में जिनमें कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई उनमें वो एक्स-ग्रेशिया अमाउंट के साथ साथ धाई हजार रुपे महीने की पैंशन भी शुरू की जाएगी अगर पती की मौत हुई तो वो पैंशन पत्नी को मिलेगी अगर कोई व्यक्ति विवाहित नहीं था तो उसके माबाप को वो पैंशन मिलेगी लेकिन डाई हजार रुपे उस परिवार को हर महीने पैंशन दी जाएगी जहां जिनके परिवार में कमाने वाले व्यक्ति की मौत हुई है ऐसे बच्चे जिनके दोनों माबाप की मौत हो गई उन दोनों माबाप की चाहे करोना से मौत हुई या ऐसे भी परिवार हो सकते हैं जिसमें एक माबाप में से एक पहले से ही उसकी मौत हो चुकी थी और जो दूसरे थे उनकी अब करोना से मौत हो गई मतलब दोनों में से एक की कम से कम करोना से मौत हुई और बच्चे बनात हो गए हैं ऐसे में हर बच्चे को धाए धाए हजार रुपे महीना दिया जाएगा 25 साल की उम्र तक और उन बच्चों की शिक्षा फ्री की जाएगी उन बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाई जाएगी तो ये हमने काफी सोचा कि किस किस तरह से हम अपने लोगों की दिल्ली के लोगों की करोना की इस कठिन परिस्थितियों में मदद कर सकते हैं चार एहम कदम दिल्ली सरकार उठा रही है, अगले कुछ दिनों के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा, कैबिनेट से इसको पास करा दिया जाएगा, आप सोच रहोंगे कि इतना पैसा कहां से आएगा, इतनी बड़ी-बड़ी घोशना है जो आज की है, इतना पैसा कहां से आएगा छे साल पहले आप लोगों ने एक इमानदार सरकार बनाई थी पिछले छे साल में हम हर सरकारी काम में रिश्वत खोरी भी नहीं होने देते उससे पैसा बचाते हैं फिजूल खर्ची भी नहीं होने देते उससे भी पैसा बचाते लेकिन पिछले चार-पांच दिन के अंदर हम लोगों ने मेरे मंत्रियों ने मेरे अफसरों ने बैठके इस पर काफी विचार में मन्थन किया और ये देखा कि कहां कहां से इस वक्त हमारे लोग मुसीबत में है इस मुसीबत में अगर हम अपने लोगों के काम नहीं आएंग कि हम ये चार महत्वपून योजनाए आपके लेके आएं एक ही चीज आपको कहना चाहता हूँ मैं समझता हूँ कि आप मुसीबत में हैं इस मुसीबत की घड़ी में आप जब भी कभी मुसीबत में होंगे आप हमेशा मुझे अपने साथ खड़ा हुआ पाएंगे मेरा फर्ज है कि अगर आप कभी भी मुसीबत में हों तो आपके मदद करूं मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ये जो इतनी मुश्किल घड़ी हमारे सामने आई है हम सब मिलके एक परिवार की तरह दिल्ली के दो करोड़ लोग एक परिवार की तरह इसका मिलके मुक हुआ है